Icai important announcement December 21 exam के लिए। आईसीएआई चेंज कर रहे हैं कुछ स्टूडेंट का सेंटर, पहले कहां सेंटर था और कहां शिफ्ट कर गया पूरा डिटेल में बताएंगे। और आपको एक और बात इन्फॉर्म कर दे, आईसीएआई एग्जाम से पहले किसी भी जगह का आईसीएआई center change कर सकता है। अगर इन केस किसी और जगह का center change होता है तो आप लोगों को कैसे पता चलेगा, ये भी इसी वीडियो में बता देंगे। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि सीए रिलेटेड सबसे पहले UPDATE यहाँ पे मिल जाता है। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, जो ca foundation December 21 का एग्जाम दे रहे हैं और उनका सेंटर बेंगलुरु में है, तो बेंगलुरु को किसी एक कॉलेज का सेंटर को शिफ्ट कर दिया गया है। किस कॉलेज का सेंटर को शिफ्ट किया गया और कहाँ किया गया ये भी इसी वीडियो में हम आपको बताएंगे। जो भी स्टूडेंट का center shift किया गया उनका एडमिट कार्ड सेम रहेगा, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। आपको वही एडमिट कार्ड को लेके जाना है न्यू वाले सेंटर पे। पहले जिस भी स्टूडेंट का Arihant institute of commerce and management में सेंटर था, ये कॉलेज आपको बेंगलुरु में है, उस स्टूडेंट का सेंटर को शिफ्ट कर दिया गया है। अब सेंटर हो गया है Kanak college of commerce. Detail के लिए आप ये एड्रेस पढ़ सकते हो। साथ में यहाँ पे रोल नंबर भी गिवन है, यहाँ से 106 से लेकर के लास्ट डिजिट बोल रहा है 315 तक आपको शिफ्ट कर दिया गया है कनक कॉलेज में। कोई स्टूडेंट इस कॉलेज के थे और उनका center shift हो गया है तो comment करके जरूर बताइएगा। देखो आईसीएआई आपके एग्जाम से पहले तक किसी भी जगह का center change कर सकते हैं। तो आईसीएआई जनरली दो तरीका से आपको इन्फॉर्म करता है। पहला ये है ऑफिशियल ANNOUNCEMENT निकाल देता है अपने वेबसाइट पे, और दूसरा तरीका ये है जिन भी स्टूडेंट का center change होता है उनको मेल कर देता है, आपके रजिस्टर्ड मेल आईडी पे इन्फॉर्म कर देगा, तो आपको मेल भी चेक करते रहना है। और इसके अलावा Chartered Studies हैं ही, ये भी UPDATE कर देता है अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आप चाहो तो Chartered Studies को सब्सक्राइब करके बने रह सकते हो। और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।